Population of the world. First the contents, current population of the world, growth rate, history and future of population, and impact and impact on resources. Students, यहाँ बेसिकली हम फोकस करें on the human population. This topic is about the human population कि इंसान जो है इस जो दुनिया के ऊपर जो उनके क्या नंबर है, क्या जो है, किस तरह इम्पैक्ट कर रहे हैं इसमें। अच्छा, करंट पॉपुलेशन की अगर हम बात करते हैं तो at present there are 7.7 billion people living on this earth. इस अर्थ के ऊपर, ज़मीन के ऊपर जब वो सात आशारिया सात अरब लोग जो हैं वो अभी सर्वाइव कर रहे हैं। अच्छा, मेजॉरिटी जो है उसकी वो है जो लेस डेवलप्ड नेशंस में, लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर रह रहे हैं। बहुत चंद लोग हैं जो डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर जब वो रह रहे हैं, यानी उनकी रेशो कम है, जबकि ज़्यादातर रेशो वो है जो लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर रह रही है। और फ्यूचर के अंदर जो एक ट्रेंड जा रहा है वो यही है कि जो डेवलपिंग नेशंस हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, या जो लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनके अंदर ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ेगी, ज़्यादा बर्डन रहेगा, जबकि जो डेवलप्ड नेशंस हैं, जिनको हम तरक्की याफ्ता मुल्क कहते हैं, उनके अंदर ह्यूमन पॉपुलेशन का प्रेशर कम होगा। So what is the population growth rate? Growth rate कहते हैं कि कितनी स्पीड से पॉपुलेशन बढ़ रही है, ह्यूमन पॉपुलेशन। अगर हम करंट ग्रोथ रेट की बात करें, इट इज़ 1.07। इस वक्त जो ह्यूमन पॉपुलेशन है वो कितनी है, उसका ग्रोथ रेट है 1.07%। यानी अगर हंड्रेड पर्सन हैं या हंड्रेड पीपल मौजूद हैं तो एक साल के बाद उसमें तकरीबन एक बंदे का इजाफा होगा। तो इस तरह से अगर हम इसको ओवरऑल दुनिया पे कैलकुलेट करें तो पूरी दुनिया में फिर 1.07% के साथ हर साल 82 मिलियन जो पर्सन जो हैं वो ऐड अप हो रहे हैं, जमा हो रहे हैं, इसमें इजाफा हो रहा है आबादी में। तो 82 मिलियंस पर ईयर्स, तो इतनी आबादी जो है हर साल क्या आ रही है, इसकी इंक्रीज़ कर रही है। अच्छा, अगर हम इसको थोड़ा सा ओवरऑल कंपेयर करें कि क्या ग्रोथ रेट हमेशा ऐसा ही रहा है, तो ह्यूमन की जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो सबसे जो ज़्यादा एक्सटेंसिवली जो बड़ा है, जो रिकॉर्डेड हिस्ट्री है, उसके मुताबिक यह है कि जब नाइनटीन सिक्सटीज़ का टाइम था, यानी नाइनटीन सिक्सटी से नाइनटीन नाइन्टी के ये जो टाइम है, नाइनटीन फिफ्टी के बाद से टू थाउजेंड से पहले तक का, तो नाइनटीन सिक्सटीज़ में ह्यूमन पॉपुलेशन बहुत रैपिडली इंक्रीज़ हुई है और हाईएस्ट ग्रोथ रेट था ह्यूमन पॉपुलेशन वाज टू परसेंट। ये वर्ल्ड वाइड काउंट हो रहा है, ठीक है, वर्ल्ड वाइड कितना था, इट वाज टू परसेंट। अच्छा, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये पॉपुलेशन जो है वो ग्रोथ रेट डिक्रीज़ हुआ, क्योंकि लोगों को ये अवेयरनेस आई कि अगर पॉपुलेशन इसी तरह से बढ़ती रही तो रिसोर्सेज कहाँ से आएंगे। ह्यूमन के अंदर दो पॉसिबिलिटी, एनिमल्स के अंदर क्या है कि यंग वन प्रोड्यूस कर दो बस ठीक है, वो एनिमल यंग वन सर्वाइव करता है नहीं करता, ये उसके पेरेंट्स के लिए इतना हेडेक नहीं है। ह्यूमन के केस में ना सिर्फ पॉपुलेशन इंक्रीज़ करना बल्कि उसके बाद यंग वन की केयर करना इज़ मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि अगर यंग वन की केयर प्रॉपर नहीं की जाएगी तो अल्टीमेटली जब वो आगे जो आने वाली पॉपुलेशन ह्यूमन पॉपुलेशन होगी वो फिर इल होगी, वो प्रॉपर नॉर्मल नहीं होगी।
अच्छा, इस अवेयरनेस के बाद 1960 में जब पॉपुलेशन रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा तो फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता अवेयरनेस आई लोगों के अंदर, तो वर्ल्ड वाइड जो है पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के जो है डिफरेंट जो है वो अवेयरनेस फैलाई गई, जिससे आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कम होता चला गया। अब जैसे प्रेजेंट कितना है, 1.07 है। अब 2023 में जाकर it will be approximately 1%। फिर जब हम when it will be two point two thousand fifty two, यानी आज यानी कह सकते हैं कि मजीद तीस पैंतीस साल के बाद जाकर it will be zero point five percent, यानी हाफ रह जाएगा जो करंट ग्रोथ रेट है उसका। उसका मजीद ट्वेंटी फाइव ईयर्स के बाद सेवेंटी सिक्स में जाकर ये पॉइंट टू फाइव परसेंट रह जाएगा। और इवन जब ट्वेंटी वन हंड्रेड में दुनिया एंटर होगी, पता नहीं मैं और आप तो मुश्किल होंगे, लेकिन उस वक्त जब दुनिया एंटर होगी तो उसमें जो ग्रोथ रेट होगा it will be zero point zero nine percent. Zero point zero nine का मतलब ये होगा कि हज़ार में सिर्फ नौ लोगों का इजाफा होगा, तो यानी कि ये ग्रोथ रेट जो है वो बहुत स्लो हो जाएगा, कम हो जाएगा। अच्छा, ग्रोथ रेट का ह्यूमन पॉपुलेशन के ऊपर भी इम्पैक्ट है। ज़ाहिर जिस स्पीड से पॉपुलेशन ग्रोथ रेट होगा उसी स्पीड से ह्यूमन पॉपुलेशन भी बढ़ेगी। अब इसमें अगर हम इन हिस्ट्री को प्रॉपर देख लें, जो एक जेनेटिक बेसिस के ऊपर जो एस्टिमेट आता है तो उसमें यह है कि आज से तकरीबन यानी कि सेवेंटी थाउजेंड बी सी, अभी हम टू थाउजेंड ए डी में हैं, टू थाउजेंड ये हो गए और सेवेंटी थाउजेंड इसे पिछले चले गए, तो इसका मतलब सेवेंटी टू थाउजेंड अगर हम पीछे चले जाते हैं तो उस वक्त इस पूरी अर्थ के ऊपर जो इंसान रह रहे थे they were about one thousand to ten thousand people. सिर्फ एक हज़ार से लेकर दस हज़ार तक लोग थे जो तकरीबन सेवेंटी थाउजेंड पहले यहाँ आबाद थे, रह रहे थे। देन उसके बाद अगर हम आहिस्ता आहिस्ता आते जाएँ तो आज से तकरीबन जो है वो टेन थाउजेंड बी सी, यानी कि अभी हम मौजूद कहाँ हैं, अभी हम मौजूद हैं टू थाउजेंड में, तो टू थाउजेंड ये और टेन थाउजेंड बी सी वाले, तो ट्वेल्व थाउजेंड पहले की अगर हम एस्टिमेशन निकालते हैं तो उस वक्त जो दुनिया के ऊपर लोग मौजूद थे दे वर अप्रॉक्सीमेटली वन मिलियन से लेकर फिफ्टीन मिलियन, यानी दस लाख से लेकर डेढ़ करोड़ तक की आबादी थी जो ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स मौजूद थी। अच्छा, इवन ये पॉपुलेशन बहुत स्लोली बढ़ी है। अगर हम थर्टीन हंड्रेड की बात करें या फोर्टीन हंड्रेड की बात करें, जो कि मैंने यह डॉक्यूमेंट नहीं है, लेकिन थर्टीन हंड्रेड या फोर्टीन हंड्रेड में ह्यूमन पॉपुलेशन तकरीबन साढ़े चार सौ मिलियन थी, यानी हाफ मिलियन हाफ बिलियन से भी कम थी। फिर जब एटीन हंड्रेड में की हम बात करते हैं, एटीन हंड्रेड में ये पॉपुलेशन जो थी it was one billion. One billion भी एक रीजनेबल है पॉपुलेशन है ह्यूमन की, जो एटीन हंड्रेड में जो मौजूद थी। उसके बाद जब हम बात करते हैं 1959 में, तो 1959 के अंदर ये आबादी जो है वो बढ़कर थ्री बिलियंस हो गई है। डेढ़ सौ साल में थ्री बिलियन पर पहुंच गई है, तीन गुना बढ़ गई है। अच्छा, उसके अगला अगर थोड़ा सा फोकस करें कि 1959 से 1999 सिर्फ चालीस साल। और ह्यूमन पॉपुलेशन कितनी बढ़ रही है? It is from three billion to six billion. तीन बिलियन ह्यूमन जो है वो उनका इजाफा हो रहा है। और यही वो बेसिक टाइम है जिसके अंदर जो पॉपुलेशन है बहुत रैपिडली जो है वो ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ी है। अब इसके बाद करंट पॉपुलेशन कितनी है? 7.6 बिलियंस, यानी 2000 के स्टार्ट में ये अबाउट 6 बिलियन थी, अब 7.6 बिलियन जो हो चुकी है। अब आगे जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है ह्यूमन पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कम हो रहा है, तो 2023 में जाकर ज़मीन जो दुनिया की आबादी है वो 9 बिलियंस होगी। फिर 55 के अंदर जा approximately it will be 10 billion, यानी आगे जो आबादी का इजाफा है वो कम है, लेकिन उसके बावजूद the growth rate population size की क्या है, इंक्रीज हो रहा है। इसका इम्पैक्ट क्या होगा? इम्पैक्ट ये है कि जो रिसोर्सेज हैं वो ऑटोमेटिकली जो है वो डिक्रीज़ करें, स्प्लिट कर रहे हैं। जब रिसोर्सेज डिक्रीज़ कर जाएंगे, कम हो जाएंगे, तो फिर ह्यूमन के लिए अर्थ पर सर्वाइव करना पॉसिबल नहीं होगा। दो ही ऑप्शन है, या पॉपुलेशन को कंट्रोल कर दिया जाए या फिर यह है कि रिसोर्सेज जो होते हैं अल्टरनेटिव जो वो पैदा किए जाएँ। ज़मीन के ऊपर तो ऑलमोस्ट यूटिलाइज हो चुके हैं, then we have to move some other universe, किसी दूसरी तरफ जाना है, मून के ऊपर, मरीख के ऊपर जैसे काम हो रहा है, वो यही है कि ह्यूमन अपनी रिसोर्सेज कहीं से तलाश कर सके।